हाई गाइस कैसे आप लोग मेंनम अमीत और आप देखे रिवू मस्राइब आज अन्बोक्सिंग रिवू देना चाहरा हूं कुछ इंटेस्टिंग चीज जो है डावर हनी के तरफ से आता है हनी जो है स्ट्रॉवरी फ्लेवर में गाइस कुछ वैलू एडेट करूगा गाइस अगर वीडियो अच्छे लगा लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा देख सकते नो एडेस सूगर है वीटमिन डी इसमें वरपूर है ग्रीन का बंदल वेज है और मिल्क सेक और ब्रेट के साथ भी इसको आप यूस कर सकते हैं इसको मैंने पहले ट्राइब नहीं किया स्ट्रावरी जो हनी है मैं आज ट्राइक करूगा और आपको पताओ का कैसा है देख सकते ग्रीन और इसका प्राइज है वन ट्विंटी रूपीस और यह 200 ग्राम्स में आता है इस नीट्रिशन वैलू मैं आपको दिखा देता हूं अगर आप चाहते तो वीडियो को पॉस् सकते है और इसमें वीटामीन भी समय है देख सकते हैं इसमें रैक किया गाँ है प्लास्टिक से तो मैं ओपेन कर लेता हूं पहले कि उपेन कर लेता हूं और इसको मैं ओनलेंग खेंदू फ्राइक कोड़ों के डिस्क्रेशन बॉक्स में इसका आई करने का लिंक दे देने का जुब आप भी खड़ी सकते हैं और गाइस ऐसे वीडियो तेखनीक लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं आपको ऐसी अन्बॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो देठा रहता हूं मैं आप निकल गया है देख सकते हैं अभी और निटुशन वैलू मैं आपको दिखा देता हूं फिर से लिए दिख जाएगा आपको तो अभी देख लेते कैस है वाव इसे निकाल लेता हूं थोड़ा ओके पानी थोड़ा लिक्विट की तरह है गाइस देख सकते हैं इसको आप ऐसे क्लोज भी कर सकते हैं तो मैं टेस्ट करका बताओ क्या क्यासा है गाइस जैसे फ्लेवर होता है वासी है थोड़ा यामी है और खाने में तो सही है इसमें जैसे सही बताएं मिल्क से एक में बहुत ही बढ़िया लाएगा और आप आप श्ट्रॉबेरी आइस्क्रीम या वैनिला आइस्क्रीम के साथ भी इसको यूज कर सकते हैं अच्छे ल आपको ऐसी अन्बोक्सिंग रेवी वीडियो देते हैं नता हूं गाइस आची लेटाटा टेक केर गाइस और गाइस डावर हनी जो हनी फ्लेवर बहुत ही बढ़ी है आप ट्राइक कर सकते हैं आची लेटाटा टेक केर अच्छे लेए अच्छे खाईए गाइस ताड़ा जुर।-celड़ांग extr然後 आप ए्लीष्व गाइस parts ता छो नैएस खाईए ग्लीष्ट Ой झाल झाल